हेलो दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है, मैंने क्लॉक में कई टाइप पढ़ा दिए हैं, आज उसी में एक नया टाइप पढ़ाने जा रहा हूँ। तो आइए देखिए कौन सा टाइप है। तो टाइप क्या है, दो और तीन बजे के बीच घड़ी की घंटे तथा मिनट की सुइयां कब आपस में मिलेंगी। ठीक है, दो और तीन बजे के बीच घड़ी की घंटे तथा मिनट की सुइयां कब आपस में मिलेंगी। तो सबसे पहले हम क्या कर लें, एक सर्कल बना ले रहे हैं, ठीक है, वो समझाने के लिए, बाकी आप जब करने लगोगे तो आ जाएगा बारह एक, ठीक है, दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, ठीक है, दस और ग्यारह। क्वेश्चन क्या था, दो और तीन बजे के बीच घड़ी की घंटे तथा मिनट की सुइयां कब आपस में मिलेंगी। तो यहाँ पे एक सर्कल बनाया, ठीक है, बिंदु और दो और तीन बजे के बीच, देखिए ये दो और तीन बजे के बीच ये हो गया, ठीक है, ये मिनट और ये घंटे की सुई, ठीक है। तो दो और तीन बजे के बीच घड़ी घड़ी की घंटे मतलब घड़ी की घंटे तथा मिनट की सुइयां कब आपस में लेंगी। जब भी इस प्रकार का सवाल आ जाए आपको करना क्या है, बारह बटे ग्यारह, ठीक है, बारह बटे ग्यारह इंटू, ठीक, कितना गैप, एक दो, दो गैप इंटू कितना, पाँच, क्योंकि पाँच पाँच मिनट का होता है ना, तो इंटू पाँच, यानी कि ये हो गया, ठीक है। तो बारह बटे ग्यारह इंटू दस, यानी कि ये हो गया, ठीक, यानी कि जब भाग देंगे दस सही दस बटे ग्यारह, यानी कि दो और तीन बजे के बीच घंटे घंटे की तथा मिनट की सुइयां कब आपस में मिलेंगी, तो पहला टाइम दो बजकर दस सही दस बटे ग्यारह मिनट पर सुइयां आपस में मिलेंगी, ठीक है दोस्तों। तो ये आ गया होगा आपको समझ में। मैं आपको नेक्स्ट सवाल कराता हूँ, ठीक, देख लीजिए, आइए, ठीक है, ये हटा देता हूँ अब मैं, दूसरा करते हैं। हम्म, दूसरा क्वेश्चन, हाँ, जैसे आ जाए कि 10 और 11 बजे के बीच घंटे तथा मिनट की सुइयां कब आपस में मिलेंगी। अब यहाँ ही पे दो और तीन की जगह 10 और 11 लिख लीजिए, ठीक है, 10 और 11 बजे के बीच घंटे तथा मिनट की सुइयां कब आपस में मिलेंगी, ठीक। तो यहाँ पे अब क्या हो गया, ये ऐसे था, हमने इसको ऐसे कर लिया, ठीक है, ये हो गया 10 और 11 बजे के बीच, क्लियर, ये ये मिनट की, ये घंटे की सुई, ठीक है। सेम बारह बटे ग्यारह इंटू कितना गैप, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ और दस, ठीक है, इंटू दस कितना, इंटू फाइव, पाँच मिनट का होता है ना, दस इंटू पाँच, ठीक है, यानी कि कितना हो गया पचास, ठीक, यानी कि बारह पंचे साठ, यानी कि छः सौ, यानी कि ग्यारह से भाग देना है, ग्यारह पचे पचपन, ठीक है, कितना आया पाँच, ग्यारह चौक चौवालीस, छः सही, ठीक है, चौवन सही छः बटे ग्यारह, यानी कि दस और ग्यारह बजे के बीच घंटे और मिनट की सुइयां कब आपस में मिलेंगी, तो दस बजकर चौवन सही छः बटे ग्यारह मिनट पर सुइयां आपस में मिलेंगी। ठीक है दोस्तों, तो ये हो गया दूसरा क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन और दूसरा क्वेश्चन। जब भी ऐसा आ जाए आपको करना क्या है, बारह बटे ग्यारह इंटू जितने गैप हैं वो आपको काउंट कर लेना है, इंटू फाइव कर लेने हैं। ठीक है दोस्तों, अगर आपको नहीं समझ में आया तो आप मेरा, मुझसे लास्ट में कमेंट सेक्शन में मेरे से आप पूछ सकते हैं। थैंक यू दोस्तों, तो हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।